देखो Oesophagus जो है ये क्या है, तो हमारे एलिमेंट्री कैनाल में पाए जाने वाला एक ट्यूब जैसी संरचना है, जो फैरिंक्स हम लोग पढ़े हैं उसके बाद पाई जाती है। और ये क्या करती है, तो भोजन को हमारे फैरिंक्स से stomach में लाने का कार्य करती है, ठीक है। भोजन को फैरिंक्स से stomach में लाएगी Oesophagus. अब यहीं पे हम लोग stomach भी पढ़ लेंगे, तो यहाँ पे केवल माउथ कैविटी बना देते हैं। तो ये क्या हो गया, ये हो गया फैरिंक्स और ये हो गया stomach, ठीक है। और ये रहा Oesophagus, यही ना। तो Oesophagus क्या हुआ, एक नली, एक नली हो गया जो क्या करेगा, तो भोजन को ऊपर फैरिंक्स से stomach में लाने का काम करेगा। और यह पूरी तरह से एक मस्कुलर संरचना हो जाएगा, ट्यूब हो जाएगा, ठीक है, मांस का बना हुआ एक ट्यूब हो जाएगा। और यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि Oesophagus जो होता है ये जब भोजन को मतलब निगलेगा ना तब ये फैलता है, उसके बाद ये पूरी तरह से बंद हो जाता है, अंदर से ये बंद हो जाता है, क्योंकि ये ट्रेकिया की तरह खुला हुआ नहीं रहता, ट्रेकिया की चिपकता नहीं है। आ ये है कि जब भोजन जाएगा तब खुलेगा, नहीं तो ये पिचक जाएगा आपस में, अंदर की दीवार आपस में चिपक के रहती है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि हमारे पाचन तंत्र में हवा का परिवेश, मतलब प्रवेश ना हो जाए, ठीक है, पाचन तंत्र में कहीं हवा ना चल जाए, इसीलिए ये पिचक जाता है आपस में। इसको अगर क्रॉस सेक्शन करके अगर देखते हो, इसको काट करके अगर देखते हो तो ये तुमको ऐसा दिखाई देगा, ये अंदर से ये मतलब खुला हुआ तुमको नहीं दिखेगा, ऐसे पिचका हुआ दिखेगा, ठीक है। अंदर मालूम नहीं पड़ेगा कि यहाँ पे होल है, लेकिन जब यहाँ फूट जाएगा तो ये फैल जाएगा, ठीक है। ये बात, यानी कि अगर ऐसे हम लोग हाथ को करते हैं ऐसे नॉर्मली, और इसको अगर पूरी पकड़ लेते हैं तो यहाँ पे जैसे हम लोग के हाथ में ही यहाँ पे जैसे बन रहा है ये ग्रूव, ऐसा ही ये भी बनेगा, ठीक है। जब फूट जाएगा तो ऐसा फैल जाएगा, यही ना। तो ये फैलता और सिकुड़ते रहता है। उंगली अगर ऐसा करते उंगली को मुड़ रहा है ना, और यही जब पूरी तरह मोड़ लोगे तो पीछे पूरा चिपक जाएगा आपस में। तो सेम वही बात Oesophagus के साथ है। तो ये जब फूड अंदर जाता है इसमें तो फैलता है, ठीक है, और जब फूड आगे जब पास कर जाता है तो पिचक जाता है, पूरी चिपक जाएगा आपस की, इसकी अंदर की दीवारें क्या होंगी, चिपक जाएंगी, ठीक है। और इसकी लंबाई कितनी होगी Oesophagus की, तो 25 सेंटीमीटर। इसका लंबाई हो गया 25 सेंटीमीटर। ये क्या करेगा, तो फैरिंक्स को फेरिंग्स को क्या करेगा? stomach से कनेक्ट करेगा, यही ना, फेरिंग्स को stomach से कनेक्ट करेगा। ये क्या है? तो फूड को कैरी करने वाला पाइप है। फूड को कैरी करता है मतलब भोजन को मुख से अमाशय तक ला, लाता है, इसलिए इसको फूड पाइप भी कहा जाता है। फूड पाइप भी इसको बोल देंगे, ठीक है। और ये पूरी तरह से क्या है? तो मांस का बना हुआ ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है। ये पूरी तरह से क्या है? मस्कुलर स्ट्रक्चर होता है, मांस का बना होता है, इसमें हड्डियां कहीं नहीं होती है, ठीक है। और भोजन को ये मतलब आगे भेजने का काम करता है, इसलिए इसको फूड पाइप कह दिए। ये ऊपर की ओर किससे जुड़ा हुआ है? तो फेरिंग्स में, और नीचे किससे जुड़ा हुआ है? तो अमाशय में, ठीक है। अब अमाशय में ये जो है, अमाशय के किस भाग से जुड़ा होता है? हाँ, किसमें? यहां पे देखो, तो ये अमाशय का ये जो पार्ट है इसको कार्डियक पार्ट कहेंगे, ठीक है। तो ये अमाशय के कार्डियक पार्ट से जुड़ा होता है, ठीक है। कार्डियक पार्ट से क्या होता है? अमाशय का जुड़ा होता है। और ऊपर किससे जुड़ा हुआ है? तो फेरिंग्स से जुड़ा हुआ है। और फेरिंग्स में भी कहाँ खास कर देखो तो फेरिंग्स का ये वाला एरिया क्या कहलाएगा? लैरिंगोफैरिंक्स। यहाँ पे लैरिंग्स है ना, इसीलिए बोला जाएगा इसको लैरिंगोफैरिंक्स। तो कह सकते हैं कि ऊपर की ओर लैरिंगोफैरिंक्स से जुड़ा हुआ है और नीचे stomach में कार्डियक पार्ट से जुड़ा हुआ है, ठीक है। और इसके ओपनिंग को क्या बोला गया था? गिवलेट। Oesophagus का जो ये ओपनिंग है इसको गिवलेट बोला गया था, यही ना। आइए पूरी तरह मांस का संरचना हो गया। लंबाई कितनी हो गई? 25 सेंटीमीटर, ठीक है। इसका जो इनर सरफेस होता है उस पर किसी टाइप का ग्लैंड नहीं होता है, ठीक है। यानी कि इसमें ग्लैंड एब्सेंट होते हैं, ग्लैंड जो है एब्सेंट होंगे, ठीक है। मतलब कि कौन से ग्लैंड एब्सेंट होंगे? तो डाइजेस्टिव ग्लैंड, ऐसे लिखेंगे इसको डाइजेस्टिव ग्लैंड। यानी किसी भी टाइप का यहां से ये मतलब कि डाइजेस्टिव जूस जो है, डाइजेस्टिव एंजाइम Oesophagus से रिलीज नहीं होते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे डाइजेस्टिव ग्लैंड एब्सेंट है। लेकिन यहाँ पे म्यूकस ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं। म्यूकस ग्लैंड जो है यहाँ पे क्या होंगे? तो प्रेजेंट होंगे।
ठीक है, म्यूकस ग्लैंड प्रेजेंट है और वही म्यूकस ग्लैंड क्या करेंगे, म्यूकस स्रावित करेंगे, जो क्या करेगा तो अंदर के सरफेस को चिकना बना के रखेगा और भोजन को आगे जाने में हेल्प करेगा। अब ये भोजन को अंदर कैसे लाएगा, तो भोजन को ये जब अंदर लाता है ना तो ये सिकुड़ते और फैलते रहता है। कहने का मतलब जैसे जैसा ही भोजन यहाँ से इसमें इंटर किया तो मान लो इस एरिया में भोजन आया, जब भोजन यहाँ पर आएगा तो यहाँ पे ये फैलेगा, ठीक है, और ऊपर से सिकुड़ेगा। इसको अलग दिखाते हैं। जैसे ये Oesophagus है, इसमें मान लो कि यहाँ पे भोजन आया, तो जैसे यहाँ भोजन आएगा तो यहाँ का एरिया क्या होगा, फैल जाएगा, ये वाला फैलेगा, ठीक है, और ये ऊपर वाला जो है ये सिकुड़ेगा, यानी कि प्रेशर इस पर पड़ेगा और ये फैल रहा है, तो यहाँ पे प्रेशर पड़ने से क्या होगा, भोजन धीरे धीरे आगे की ओर खसकेगा। जैसे भोजन आगे की ओर आया फिर यह पिचक जाएगा, ठीक है, भोजन थोड़ा आगे आ गया तो जहाँ पे पहले ये फैला हुआ था यहाँ पिचक गया है और दूसरे जगह पे क्या होगा, फैल जाएगा, यही होगा ना। तो इस तरह से ये इसमें कंटिन्यू जब तक भोजन आमाशय में नहीं आता है तब तक ये सिकुड़ने और फैलने की क्रिया लगातार चलते रहती है, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट या पेरिस्टालसिस बोलेंगे इसको, इसको पेरिस्टालसिस बोलेंगे, ठीक है। यानी कि ये Oesophagus जो है ये क्या करता है, तो अपने आप को फैलाता है और फिर उसको अंदर से क्या करता है, मतलब फैल, क्या कहते हैं उस फैलाना सिकुड़ना छोड़ो, मतलब कि एक्सपेंशन कॉन्ट्रेक्शन होता है, है ना, यानी कि फैलेगा और सिकुड़ेगा। तो जब एक्सपेंड होगा, भोजन जब रहेगा तो एक्सपेंड होगा, और जब भोजन यहाँ पे इसके ऊपर वाले एरिया में क्या हुआ, कॉन्ट्रेक्शन हुआ, तो भोजन नीचे की ओर खसकेगा, और ये क्रिया लगातार चलेगी कब तक, जब तक भोजन आमाशय में ना आ जाए। जब आमाशय में आ जाएगा तो ये मतलब क्रिया रुक जाएगी, और क्रिया रुकेगी तो अंदर का जो भाग है ये Oesophagus का, ये आपस में क्या होगा, फिर पिचक जाएगा, ताकि हवा अंदर इंटर ना कर सके, ठीक है। उस
हवा जाने से क्या हो जाएगा? हवा जाने से
मतलब डाइजेशन नहीं हो पाएगा हमारा अच्छे से, अंदर क्या केमिकल रिएक्शन चल रहा है ना, तो हवा जाएगा तो कई तरह के वहां दिक्कतें हो सकती है। अब हवा अंदर से बाहर जाने से अंदर जाने की बात छोड़ो ना, अंदर हवा बन जाता है तो क्या होता है, हाँ तो गैस वही ना, तो जब गैस बनता है तो बाकी आगे के बात पता है ही है कहाँ कहाँ दर्द होता है, ठीक है। और वैसे ये वाला एरिया जब आमाशय में पढ़ोगे तो ये बताया जाएगा उसी लिए बना हुआ है, गैस के इकट्ठा करने के लिए, ये भी फंडस कहलाता है, ठीक है। चलो तो ऐसे जो है इसमें क्या होगा, पेरिस्टालसिस होगा, और पेरिस्टालसिस के हेल्प से फूड अंदर की ओर आता है, ठीक है। और ये जैसे भोजन अंदर, अंदर के आएगा तो यहाँ पे एक वाल लगा होता है, ठीक है। ये वाल क्या करता है, बंद हो जाता है। जब भोजन आएगा तो खुलेगा, भोजन अंदर आया तो बंद हो जाएगा, ठीक है। इसको एस्फिंक्टर बोलेंगे, कार्डियक एस्फिंक्टर बोलेंगे। एक मिनट रुक जाओ, एस्फिंक्टर, इसको यहाँ पे जो वाल लगा है ना, कार्डियक एस्फिंक्टर बोलेंगे, ठीक है। एस्फिंक्टर टी ई आर है, ठीक है। तो ये एस्फिंक्टर जो है ये खासकर एक मसल्स है। ये एस्फिंक्टर जो है ना, एस्फिंक्टर एक टाइप का मसल्स है जो हमारे शरीर के अलग-अलग ओपनिंग को बंद करने का और खोलने का काम करता है। जैसे एस्टोमेटा में हम लोग पढ़े थे गार्ड सेल, कि गार्ड सेल क्या करता है, एस्टोमेटा को खोलने और बंद करने का काम करता है। ठीक उसी तरह से ये एस्फिंक्टर होते हैं, ठीक है। हमारे शरीर में एस्फिंक्टर जो है ये हमारे शरीर के ओपनिंग को खोलने और बंद करने का कार्य करते हैं। तो यहाँ पे भी एस्फिंक्टर है, यहाँ पर भी एस्फिंक्टर रहेगा। ये तो क्वेश्चन कहीं ना कहीं माइंड में आता है ना कि मान ले कि भोजन जब हम कर लिए यहाँ पे आ गया, रिवर्स नहीं जाता है, आज जब जाता है तो भयानक रूप से जाता है, ठीक है। तो वापस क्यों नहीं जाता है? तो ये एस्फिंक्टर ही उसको रोकता है। यानी भोजन जब आएगा तो खुलेगा, अंदर आ गया, फिर एस्फिंक्टर क्या होगा, बंद हो जाएगा। जब बंद हो गया तो भोजन वापस नहीं जाएगा, ठीक है। लेकिन जब अंदर अनडाइजेशन हो गया, एसिडिटी ज्यादा हो गई, इन्फेक्शन कोई हो गया, उस कंडीशन में क्या होगा, वोमिटिंग होगा। तो वोमिटिंग के टाइम पे यह एस्फिंक्टर खुल जाता है। और जब एस्फिंक्टर खुलेगा तो ये stomach में कॉन्ट्रेक्शन होगा, और जब stomach में कॉन्ट्रेक्शन होगा तो जिस तरह से पेरिस्टालसिस के द्वारा भोजन वापस आया था ना, उसी तरह से वापस चला जाएगा। पेरिस्टालसिस के द्वारा ही वो बाहर निकलेगा। ऐसा नहीं कि पाइप की तरफ पूरा खुल गया, पूरा एक बार निकला, नहीं, ऐसा नहीं है। आप सोचो कितना तेज वो पेरिस्टालसिस होता है कि उतनी रफ्तार में बाहर निकलता है, समझे। तो पेरिस्टालसिस के द्वारा भोजन अंदर आया और पेरिस्टालसिस से के प्रोसेस से ही क्या होता है, वोमिटिंग की मतलब एक्टिविटी कंप्लीट होती है, ठीक है। और फूड जब अंदर आया तो कार्डियक स्फिंक्टर क्या करेगा, उसको रोकने का कार्य करेगा, ठीक है। और तब आकर के यहाँ पे stomach में आएगा और stomach का बात आगे शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो बस इसमें कितनी क्या रही, तो यही कि Oesophagus जो है 25 सेंटीमीटर एक मस्कुलर स्ट्रक्चर हो गया जो ऊपर फेरिंग से जुड़ा होता है, नीचे stomach से, ठीक है। फेरिंग्स में कहाँ पे, तो लैरिंगो फेरिंग्स से जुड़ा होता है। ये लैरिंग्स है ना, तो इस एरिया को लैरिंगो फेरिंग्स बोलेंगे, तो लैरिंगो फेरिंग्स से जुड़ा होता है, नीचे कार्डियक पार्ट से जुड़ा होता है stomach के, ठीक है। और ये फूड को कैरी करता है, मतलब फूड को माउथ कैविटी से हमारे stomach तक लाने का काम करता है, इसलिए इसे फूड पाइप भी कहते हैं, ठीक है। और पूरी तरह से मस्कुलर स्ट्रक्चर हो गया, मांस का बना है, इसमें हड्डियां कहीं नहीं होती है, ठीक है। फिर इसमें जो आंतरिक सतह है, यहाँ पे डाइजेस्टिव ग्लैंड नहीं होते हैं, मतलब कि डाइजेस्टिव जूस को स्रावित करने वाले ग्लैंड वहाँ पे नहीं होते हैं। यहाँ पे ग्लैंड होंगे तो कौन से? तो म्यूकस ग्लैंड होंगे, ठीक है, म्यूकस ग्लैंड होंगे, वो म्यूकस स्रावित करेंगे और उसी म्यूकस की वजह से जो भोजन है आसानी से नीचे की ओर उतरेगा, ठीक है। और उसके बाद से यहाँ पे भोजन नीचे किस प्रोसेस से आता है? तो पेरिस्टालसिस के प्रोसेस से भोजन नीचे की ओर आता है, ठीक है। तो ये रहा हमारे Oesophagus के बारे में, लिख लो। देखो भाई, तो ये नीचे जो हो गया आमाशय हो गया। अब इसी में इसके अलग अलग पार्ट्स को दिखाते हैं। तो ये आमाशय जो है एक थैलानुमा संरचना होता है, बैग लाइक स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। अब ये जब खाली होता है तो जे के जैसा दिखाई देता है, जे शेप का दिखाई देगा, अलग बात रहा वो खाली होगा तब की ना। तो ये आमाशय जो है इसके कितने भाग दिखाई देंगे? तो अभी इसके चार भाग हैं। कौन कौन से भाग हो गए? तो ये वाला जो है ये हृदय के आसपास है, हृदय यहीं पर है। आमाशय जो हमारा कहाँ रहेगा? हम लोग का आमाशय जो है पेट में बाएं तरफ होता है, ठीक है। और यहाँ पे आमाशय यहाँ शुरू हो रहा है और यहीं पे बगल में हृदय है, ठीक है। इसीलिए रात में खाना खाने के बाद से, अ, मतलब कि बाएं तरफ करवट करके सोना अच्छा रहता है। और ऐसे सोते हो, बाएं तरफ करवट करके अगर सोते हो तो उसमें भोजन के अच्छे से पचने की संभावना होती है। और वहीं उल्टा पुल्टा सो गए तो भोजन अच्छे से नहीं पचता है, ठीक है। इसीलिए देखना गौतम बुद्ध का मूर्ति जहां भी देखोगे ना सोए हुआ स्थिति में, तो बाएं तरफ ऐसे करके सोए हैं। सोने का एक मतलब अलग तरीका है, अलग तरीका क्या, सोने का वही सही तरीका है जिसमें क्या होता है तो तकिया नहीं लगाते हैं, हाथ को मोड़ के हाथ को तकिया बना देते हैं, ठीक है। पैर सीधा रहता है और दोनों पैर के ऊपर हाथ रहता है इसे। तो इस तरह से अगर सोते हो ना तो अच्छी नींद आती है, खाना अच्छा पचता है, शरीर तुम्हारा स्वस्थ रहता है, गैस का बीमारी नहीं होता है, अच्छी नींद आने से तुम्हारे डिप्रेशन की समस्या नहीं आती है। तो ये समस्या हमेशा होते रहती है, ठीक है। देखो तो ये जो है आमाशय का भाग हमारे हृदय के पास में होता है, इसे इसे क्या कह दिए, कार्डियक पार्ट कह दिए, ठीक है। ये वाला जो है इसको फंडस बोल दिए, ये जो है इसको बॉडी बोल दिए, और ये जो है पाइलोरिक बोल दिए, ठीक है। तो ऐसे आमाशय के चार भाग हो गए। आमाशय क्या है? तो एक थैलानुमा संरचना है जिसके मुख्यतः चार भाग होते हैं, कार्डियक, फंडस, बॉडी और पाइलोरिक, ठीक है। और इसमें जो है फंड, अ, कार्डियक में जो एस्फिंक्टर है उसे क्या बोलेंगे, कार्डियक एस्फिंक्टर बोलेंगे। अभी जस्ट पहले लिखे थे।
कार्डियक एस्फिंक्टर। और ये पाइलोरिक में जो है उसे क्या बोल देंगे? पाइलोरिक एस्फिंक्टर, पाइलोरिक एस्फिंक्टर, ठीक है। अब जो बाकी ये भाग बचा, ये तो हो गया स्फिंक्टर के लिए। ये फंडस क्या करेगा? तो फंडस जो है ये अमाशय का यूं समझ लो कि गैस का स्टोरेज है। अमाशय में जो डाइजेशन होगा या अनडाइजेशन मतलब जो भी क्रिया होगी उसमें अगर गैस बनेंगे तो गैस फंडस में इकट्ठा होकर रहेंगे, ठीक है, जो बाद में डकार लेते टाइम बाहर निकलते हैं। इसलिए देखना खाना खाने के बाद जब पानी पीते हैं ना तब डकार आता है, यानी खाने के साथ निवाले के साथ जो गैस गया है वो इकट्ठा होगा यहाँ पे, ठीक है। और जैसे पानी पियोगे तो पानी जगह पकड़ेगा तो यहाँ से गैस बाहर, तब डकारेंगे। ये होता है ना, होता है ना। तो ये यहाँ पे गैस इकट्ठा हुआ और ये बॉडी इसका मेन पार्ट हो गया। अब इसके बॉडी जो है इसी के दीवार पे क्या रहेगा यहाँ पे, तो गैस्ट्रिक ग्लैंड होंगे, ठीक है, यहाँ पे गैस्ट्रिक ग्लैंड होंगे और वहां से क्या निकलेगा, तो गैस्ट्रिक ग्लैंड जो है वो कुछ आगे फ्लूइड रिलीज करेंगे, ठीक है। अब उस फ्लूइड के अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम रहेंगे, म्यूकस रहेगा और हाइड्रोक्लोरिक एसिड रहेगा, यही ना। तो यहाँ पे ये डाइजेशन वाला पार्ट हो गया और ये पाइलोरिक जो है आगे इसको फूड को आगे भेजने का काम करेगा। और यहाँ पे जो स्फिंक्टर है, पाइलोरिक स्फिंक्टर क्या करेगा, तो फूड को आगे इंटेस्टाइन में जाने के लिए अलाउ करेगा, वापस आने से रोकेगा, ठीक है। अब यहाँ से क्या शुरू हो जाएगा, तो स्मॉल इंटेस्टाइन, यानी ये यहाँ से जो दिख रहा है ये स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट हो गया नीचे, ठीक है। और ये stomach जो है जब खाली रहेगा तो जे शेप का दिखाई देगा। इसका क्षमता कितना होता है, तो एक वयस्क इंसान में डेढ़ लीटर की क्षमता।